देखो, analytical chemistry is a branch of science which deal with the study of separation, identification, medical condition या फिर मेडिकल चीजों में भी Analytical Chemistry का क्या है, बहुत ज्यादा यूज है।
तो
हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? I think आप अपनी लाइफ में बहुत ही मस्त होंगे और A2Z practicals को जरूर वॉच आउट कर रहे होंगे। सो बच्चों, मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ पे आपका 11th chemistry का chapter number 2 introduction of, uh, analytical chemistry start करने वाला हूं। सो बच्चों, मैं आपसे एक आशा या फिर एक उम्मीद कर सकता हूं, जैसे आपने मेरे प्रैक्टिकल्स के वीडियोस पे मुझे बहुत सारा सपोर्ट दिया है, वैसे मेरे लेक्चर्स के वीडियो को वॉच आउट कीजिएगा। अगर अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड के साथ में भी जरूर शेयर कीजिएगा। सो जो भी बच्चे नए हैं कृपया करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। चलो मैं आपका chapter number, uh, 2 that is, uh, और, और आ-, अगर आपको, uh, पता नहीं होगा तो मैं आपको बता दूं कि बेटा मैंने आपका चैप्टर नंबर, uh, 1 जो था, uh, some basic concept of chemistry already इस पे, uh, करा के दे दिया, आप उसको जरूर से वॉच आउट कीजिएगा। सो आज मैं आपका स्टार्ट करता हूं that is chapter number 2, uh, introduction of analytical chemistry. और इसमें हम बहुत ही मजे से देखने वाले कंसेप्ट, क्योंकि केमिस्ट्री आपको बहुत ज्यादा हार्ड लगता होगा, लेकिन मैं आपको केमिस्ट्री बहुत ही मक्खन की तरह क्लियर करके दूंगा बच्चा। बस आपका सारा ध्यान मेरे ऊपर होना चाहिए या फिर आपके मोबाइल स्क्रीन पे होना चाहिए। तो चलो हम इस धमाकेदार लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा पहला प-, टॉपिक्स। जैसे कि मैं बता दूं कि हम इस चैप्टर्स को पढ़ रहे हैं हमारा introduction of analytical chemistry, और सबसे पहले, सबसे पहले बच्चा हम पढ़ेंगे अपना Introduction, क्योंकि Introduction में ही बच्चा बहुत सारी चीजें छिपी होती हैं। ठीक है, तो चलो हम देखते हैं पहला Introduction. और पहला Introduction में पहला ही वर्ड हम लोग देखेंगे बच्चा कि what is, what is analytical chemistry. पहले ये Analytical Chemistry क्या होती है, पहला टॉपिक हमारा यही रहेगा कि ये Analytical Chemistry क्या होती है। तो किसी को पता है Analytical Chemistry क्या होती है? तो मैं आपको बताता हूं यहाँ पे, क्योंकि आपको डरना नहीं है। तो चलो देखो बच्चों, Analytical Chemistry के अंदर क्या करते हैं, ये जो Analytical Chemistry है ना, ये हमारे केमिस्ट्री का ही ब्रांच है, मतलब साइंस का ही ब्रांच है। और इसके अंदर बच्चा, इसके अंदर बच्चा हम क्या करते हैं, सेपरेशन करते हैं, आइडेंटिफिकेशन करते हैं, क्वालिटेटिव एंड Quantitative Analysis करते हैं। आप बोलोगे सर ये सेपरेशन क्या होता है, तो किसी भी प्रोडक्ट को किसी में से निकाल देना, किसी सॉल्वेंट्स को निकाल देना। जैसे कि मैं क्या कर सकता हूं, अगर आपने अपने घरों में नमक और पानी को डिसॉल्व कर दिया है, ठीक है, तो मैं नमक और पानी को मतलब सॉल्ट और वाटर को बेटा सेपरेट कर सकते हैं, यही तो होता है सेपरेशन। आइडेंटिफिकेशन क्या होता है, आइडेंटिफिकेशन मतलब उसमें आपने सॉल्ट में कौन सा सॉल्ट डाला हुआ है, NaCl डाला हुआ है कि KCl डाला हुआ है, वो मैं फाइंड आउट कर सकता हूं। सो सबको समझा Analytical Chemistry क्या होता है? ठीक है, चलो देखते हैं इसका डेफिनेशन। देखो, analytical chemistry is a branch of science which deal with the study of separation, identification, qualitative and quantitative analysis is called as what बच्चा, Analytical Chemistry. लेकिन अब यहां पे एक वर्ड आ रहा है एनालिसिस।
एनालिसिस मतलब क्या होता है? तो चलो देखते हैं एनालिसिस मतलब क्या होता है। सो बच्चा जो आपका एनालिसिस होता है, एनालिसिस में हम basically physical and chemical properties को स्टडी करते हैं। किसकी स्टडी करते हैं बच्चा? इट्स प्रोवाइड द नॉलेज या फिर it's provide the information about chemicals and physical substance of this sample. मतलब जैसे आपको कोई मैं सैंपल देता हूं, लाइक मैंने सॉल्ट का ही सैंपल दिया, तो उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है, मतलब उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है, बॉइलिंग पॉइंट्स क्या है, अगर वो सारी चीजें करते हो तो उसको एनालिसिस बोलते हैं। दूसरी चीज इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है, मतलब NaCl किसी के साथ में रिएक्ट कर रहा है या फिर NaCl आपस में कैसे जुड़ा हुआ है, किस बॉन्ड के थ्रू जुड़ा हुआ है। सो that is what बच्चा, यही तो है आपका एनालिसिस। अगर आप यही सारी चीजें फाइंड आउट करते हो तो इसी को एनालिसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसी को? एनालिसिस बोलते हैं। क्लियर है सबको एनालिसिस क्या होता है? सो फटाफट आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो क्योंकि एक बहुत ही अच्छा नोट्स मैं यहाँ पे आपके लिए बना के दे रहा हूं। ठीक है बच्चा, चलो एनालिसिस आपको समझ में आ गया कि इसके अंदर हम केमिकल एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज की क्या करते हैं, स्टडी करते हैं किसी भी सैंपल की। ठीक है, सैंपल तो पता है ना आपको, आपका जो सॉल्ट हो गया, कुछ भी हो गया, वो आपका सैंपल होता है। ओके, नेक्स्ट है एनालिसिस के बच्चा दो टाइप होते हैं। कितने टाइप होते हैं एनालिसिस के? तो एनालिसिस के हम दो टाइप पढ़ने वाले हैं। एक है हमारा Qualitative Analysis और दूसरा हम पढ़ेंगे Quantitative Analysis. क्या पढ़ेंगे बच्चा? Qualitative analysis and quantitative analysis. तो देखते फटाफट चलो कि Qualitative Analysis क्या होता है और Quantitative Analysis क्या होता है। ओके, चलो ध्यान से देखना है यहाँ पे। अब देखो Qualitative Analysis के अंदर हम डिटरमाइन करते हैं सब्सटेंस के अंदर या फिर जो सैंपल हमें दिया जाता है उसके अंदर प्रेजेंस और absence of elements find out करते हैं। मतलब देखो, अगर आपको ये नहीं समझा तो बस मेरे ऊपर फोकस करिए। यहाँ पे देखिए आप लोग, देखो अगर मैं आपको कोई सैंपल देता हूं बच्चा, तो आपको पता करना रहेगा कि उस सैंपल्स में सोडियम है कि क्लोरीन है कि कार्बन है। अगर आपने इसकी स्टडी कर दी तो इसको हम लोग बोलते हैं Qualitative Analysis. तो देखो वही लिखा है, determination of presence and absence of elements in the compounds is called as what? Qualitative analysis. चलो दूसरा देखते हैं कि Quantitative Analysis क्या होता है। तो determination of proportion of the elements in the compounds या मिक्सचर। ठीक है, तो हमारे मिक्सचर या कंपाउंड्स में उस एलिमेंट का प्रपोर्शन कितना है। जैसे मैंने आपको NaCl दिया तो NaCl का प्रपोर्शन कितना होता है बताओ फटाफट। NaCl का एक मिनट, ये क्या आ गया, okay wait wait wait, NaCl का प्रपोर्शन कितना होता है? अगर मैंने आपको NaCl दिया तो ये एक वन रेशियो वन प्रपोर्शन में क्या है, एक दूसरे से मिले हुए हैं। तो अगर मैं किसी भी सैंपल का प्रपोर्शन फाइंड आउट कर लिया, जैसे KCl का प्रपोर्शन कितना है, वन रेशियो वन में वो भी मिला हुआ है, ठीक है। तो अगर मैं किसी सैंपल का या फिर किसी कंपाउंड का, किसी मिक्सचर्स का अगर मैं प्रपोर्शन फाइंड आउट कर दिया, प्रपोर्शन बड़ी चीज, तो that is called as what? Quantitative analysis. क्या बोलते हैं उसको? क्वांटिटेटिव बच्चा एनालिसिस। तो सबको समझ में आया Qualitative Analysis क्या होता है और Quantitative Analysis क्या होता है? किसी को कुछ डाउट तो नहीं ना है बच्चा? क्वालिटेटिव छोटी चीज, क्वांटिटेटिव बड़ी चीज, प्रपोर्शन फाइंड आउट करना वन रेशियो वन। और यहाँ पे हम क्या फाइंड आउट करते हैं? हम यहाँ पे बच्चा फाइंड आउट करते हैं बस कौन सा एलिमेंट्स है, प्रेजेंट है या नहीं है। ठीक है, सबको समझ में आ रहा है? चलो आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक हम अपना देखते हैं। Okay, importance of analytical chemistry, मतलब Analytical Chemistry के इंपॉर्टेंस क्या है, हम क्यों पढ़ते हैं Analytical Chemistry. तो चलो देखते हैं कि इसके केमिकल्स uh, में क्या इंपॉर्टेंट है, केमिस्ट्री में क्या इसके इंपॉर्टेंस है भाई। सो, पहला ही हमारा टॉपिक रहेगा Chemical Analysis. क्या इंपॉर्टेंट रहेगा? Chemical analysis. अब देखो Analytical Chemistry के अंदर ना हम लोग केमिकली चीजों को ना मॉनिटर करते हैं, तो मतलब ये बहुत ही बेस्ट टेक्निक है, बहुत ही अच्छी टेक्निक है। इसके अंदर बच्चा ना हम लोग मॉनिटर करते हैं कि हमारे एयर में कितना कंपोजिशन है, क्या चीज एयर का कंपोजिशन कितना है, ठीक है, रॉ मटेरियल में कितना कंपोजिशन, क्या प्रेजेंट है क्या नहीं प्रेजेंट है। जैसे सॉइल में, सॉइल में क्या क्या प्रेजेंट है, कैल्शियम है कि नहीं, मैग्नीशियम है कि नहीं, तो ये रेशियो को भी हम इस एनालिटिकल टेक्निक के थ्रू पता कर सकते हैं। तो Chemical Analysis में चलो देखते हैं फटाफट क्या है। ये डेफिनेशन कई बार आपके एग्जाम में आया है। तो one of the most important method for monitoring composition of raw materials, intermediate, finishing product and also composition of air. मतलब हमारे रॉ मटेरियल्स में क्या होता है, हमारे एयर में क्या कंपोजिशन है, हमारा जो प्रोडक्ट बन गया उसके अंदर क्या कंपोजिशन है, क्या केमिकल चीजें मिली हुई है, वो सारी चीजें हम क्या कर सकते हैं, Chemical Analysis में फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है बच्चा, सबको समझ में आ रहा है? चलो तो देखेंगे कि इस Chemical Analysis का यूज कहाँ करते हैं, तो हम एग्रीकल्चरल्स में इसका यूज करते हैं। जैसे देखो एग्रीकल्चरल्स में सॉइल की फर्टिलाइजेशन सही है कि नहीं, खराब तो नहीं ना हो गया, अदरवाइज हमें मिलेगा क्या गेहूँ चावल खाने के लिए, ठीक है। तो वो Analytical Chemistry के थ्रू ही होता है, उसकी फर्टिलाइजेशन, फर्टिलिटी की चेकअप होती है, ठीक है, वो Analytical Chemistry करके देता है। दूसरा, हम यहाँ पे डिटरमाइन कर सकते हैं कंपोजिशन ऑफ सॉइल, मतलब determination of composition of soil and fertilization. मतलब हमारे सॉइल्स में, हमारे सॉइल में लाइक कैल्शियम है कि नहीं, ठीक है, मैग्नीशियम है कि नहीं, या फिर हमारे जो, जो हम उसमें गेहूँ वगैरह चावल वगैरह उगाते हैं उसके लिए जो जरूरी चीजें हैं, जो आयंस मिनरल जो उसमें होनी चाहिए वो है या नहीं है, ठीक है। तो उस सॉइल्स के कंपोजिशन को भी हम क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं, उसके फर्टिलिटी, उस सॉइल के फर्टिलिटी को भी क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा हम देखते हैं इन मेडिसिन, तो मेडिसिन मतलब Chemical Analysis का मेडिसिन में क्या यूजेस है, तो बेटा यहाँ पे हम डिटरमाइन करते हैं कंपोजिशन ऑफ मेडिकल मेडिकल प्रिपरेशन, मतलब हमारे जो मेडिकल इंडस्ट्री है उसमें क्या-क्या कंपोजिशन डाला जा रहा है हमारे दवाइयों में, या फिर दवाइयों में कैसा कैसा केमिकल डाला जा रहा है, कितने अमाउंट में डाला जा रहा है, कितने परसेंटेज में डाला जा रहा है। तो इन मेडिकल कंडीशन या फिर मेडिकल चीजों में भी Analytical Chemistry का क्या है, बहुत ज्यादा यूज है। तो in medicine determine the composition of medical preparation. तो ड्यूरिंग द मेडिकल प्रिपरेशन कितना केमिकल कंपोजिशन हमारे मेडिकल सब्सटेंस में जा रहा है वो भी हम एनालिटिकल या फिर Chemical Analysis के थ्रू, Analytical Chemistry के थ्रू हम क्या कर सकते हैं बच्चा, फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। And third is what, analytical chemistry has application in forensic science, ठीक है, और इंजीनियरिंग एंड इंडस्ट्री, ठीक है। फॉरेंसिक साइंस लैब देखे होगे आप, सीआईडी वगैरह देखोगे तो डॉक्टर सारुंके के, ठीक है, मैंने तो थोड़ा बहुत देखा था, तो उनका देखे, देखे होगे एक लैब था, तो that is the analytical lab बोलते हैं, ठीक है। वहां पे क्या होता है, हम चीजों को, अ, ट्रेस है क्या है, बॉडी में क्या है क्या नहीं है, वो सारी चीजों को हम फॉरेंसिक साइंस के थ्रू पता कर सकते हैं, ठीक है। तो वो एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल था मेरे लिए कि Analytical Chemistry का, अ, एप्लीकेशंस क्या है। तो फॉरेंसिक साइंस में एप्लीकेशन है, ठीक है, इंजीनियरिंग में एप्लीकेशन है और इंडस्ट्री में भी हम लोग क्या करते हैं, इसको यूज करते हैं। तो सबको पता चला Chemical Analysis क्या होता है। तो Chemical Analysis बताओ बच्चा क्या होता है फटाफट। तो यहाँ पे हम लोग, अ, रॉ मटेरियल का कंपोजिशन फाइंड आउट कर सकते हैं, एयर में कितना कंपोजिशन है वो फाइंड आउट कर सकते हैं, एग्रीकल्चरल में सॉइल का कंपोजिशन कितना है, सॉइल की फर्टिलिटी कितनी है Chemical Analysis के थ्रू वो फाइंड आउट कर सकते हैं, मेडिकल चीजों में फाइंड आउट कर सकते हैं बच्चा। और इसके एप्लीकेशन बहुत ही अच्छे हैं एनालिटिकल के, फॉरेंसिक साइंस डॉक्टर सारुंके, ठीक है। और, और, और क्या है, इंजीनियरिंग एंड इंडस्ट्री में भी इसके बहुत सारे क्या है एप्लीकेशंस हैं। ओके, सबको समझ रहा है कि Analytical Chemistry को क्या इंपॉर्टेंस है यहाँ पे, ठीक है। चलो बच्चा सबको समझा है ना ये चीज। अगर आपको समझ रहा है तो प्लीज Video को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं आपका अगला कंसेप्ट रेडी करता हूं आपके लिए, यहां पे देखिए, ठीक है। चलो देखो अगला है एनालिसिस। ध्यान से देखिएगा, एनालिसिस मैंने तुमको आपको बता दिया कि एनालिसिस के अंदर क्या करते हैं। बेसिकली केमिकल एंड फिजिकल चीजों का जो सब्सटेंस है वो हम क्या करते हैं, डिटरमाइन करते हैं। तो चलो देखते हैं एनालिसिस के अंदर और क्या-क्या चीजें हैं। तो एनालिसिस के अंदर हम लोग करेंगे पहला Semimicro Analysis. क्या करेंगे बच्चा, Semimicro Analysis. अब ध्यान से देखो, Semimicro Analysis मतलब मैं बहुत छोटी चीजें बात कर रहा हूं, तो ध्यान से सुनो। अगर मैं कोई छोटी चीज के ऊपर टेस्ट करता हूँ या फिर थोड़ा थोड़ा सैंपल लेके टेस्ट करता हूँ बहुत ही स्मॉल अमाउंट में, so that is called as what बच्चा, Semimicro Analysis. तो देख लेते हैं यहाँ पे फटाफट। देखो, when a amount of solids और लिक्विड सैंपल इन फ्यू ग्राम फॉर, फॉर एनालिसिस। तो अगर मैं टेस्ट ट्यूब में थोड़ा सा लेके टेस्ट करूं, टेस्ट ट्यूब में थोड़ा सा लेके क्या करूं, टेस्ट करूं, तो उसी को बोलते हैं Semimicro Analysis. क्या बोलते हैं बच्चा उसको, Semimicro Analysis. चलो देखते हैं, Semimicro Analysis तो हम लोगों ने देख लिया। अब ध्यान से देखिएगा, इस it have a two type. जो Semimicro Analysis हम लोग करते हैं उसके कितने टाइप हैं, टू टाइप है। पहला है सेम Semimicro Analysis के अंदर भी दो तरीके की चीजें की जाती है, Qualitative Analysis and Quantitative Analysis. तो चलो देख लेते हैं Qualitative Analysis के अंदर हम लोग Semimicro Analysis में क्या करते हैं, तो हम लोग सेपरेशन करते हैं। सेपरेशन सच एज प्रेसिपिटेशन, ठीक है, एक्सट्रैक्शन। प्रेसिपिटेशन क्या होता है पता है, पीपीटी अभी आगे चल के करोगे अपने ग्यारहवीं में के प्रैक्टिकल्स में, आपको टेस्ट ट्यूब दिया जाएगा, कोई सॉल्ट दिया जाएगा, रिएक्शंस होंगे उसमें कुछ ना कुछ डालना रहेगा, तो आपके नीचे सॉलिड कलर की चीजें जमा होती तो उसको प्रेसिपिटेट बोलते, ठीक है। कुछ पार्टिकल्स जमा होते हैं टेस्ट ट्यूब के नीचे तो उसको हम लोग प्रेसिपिटेशन बोलते हैं। एक्सट्रैक्शन करते हैं, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे Qualitative Analysis में हम लोग आइडेंटिफिकेशन भी करते हैं। तो किसका आइडेंटिफिकेशन करते हैं, तो आपका आइडेंटिफिकेशन होगा, देखो कि identification is based on what, colour, odour, melting point and boiling point. मतलब अगर हमें कोई सैंपल दिया गया तो हम उसका आइडेंटिफिकेशन किस बेस पे करेंगे कि उसका कलर कैसा है, अ, उसका मेल्टिंग पॉइंट कितना आ रहा है, उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या आ रहा है, स्मेल करके देखेंगे उसका ऑर्डर क्या है, ठीक है। तो Semimicro Analysis के अंदर टू टाइप जो थे, Qualitative Analysis सबको समझा। Qualitative Analysis में बच्चा पहले क्या करते हैं, सेपरेशन करते हैं, और दूसरे टाइम पे क्या करते हैं, आइडेंटिफिकेशन करते हैं। आइडेंटिफिकेशन तो बहुत ईजी है, आपको ऑर्डर पता करना है, कलर पता करना है, मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स पता करना है, यही सारी चीजें पता करनी है ना आपको, ठीक है बच्चा। चलो अब देखेंगे हम अपना, अ, Quantitative Analysis. तो ध्यान से देखिएगा, Quantitative Analysis में हम लोग क्या करते हैं, मतलब बड़ी चीजों के ऊपर स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे दो चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक है आपका, अ, ग्रेवियोमेट्रिक एनालिसिस और दूसरा है आपका वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस। तो जो आपका वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस होता है ना, उसमें बेसिकली हम एमएल वगैरह या फिर वॉल्यूम वगैरह फाइंड आउट करते हैं, और ग्रेविमेट्रिक, अ, ग्रेविमेट्रिक, अ, ग्रेवियोमेट्रिक एनालिसिस में हम वेट वगैरह फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं दोनों के डायग्राम्स कैसे, आपको पता चलेगा। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस आपके कॉलेजेस में पहला प्रैक्टिकल से टाइट्रेशन ही है, ठीक है। टाइट्रेशन ही आपका वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस होता है, ठीक है। ग्यारहवीं में लगभग वो लोग पहला प्रैक्टिकल आपका टाइट्रेशन कराते हैं, ठीक है। तो देखो ये आपका टाइट्रेशन है, ठीक है। आपको ब्यूरेट पिपेट लेना रहता है और यहाँ पे चीजें हम लोग वॉल्यूम में डिटरमाइन करते हैं, so that is called as what, volumetric analysis. और दूसरा है ग्रेवियोमेट्रिक एनालिसिस। तो ग्रेवियोमेट्रिक एनालिसिस के अंदर देख रहे हो ये कुछ फनल बंचर बनल, ठीक है, कितना क्या लॉस हुआ है, मास का कितना लॉस हुआ है, वेट का कितना लॉस हुआ है, तो ग्रेवियोमेट्रिक एनालिसिस में हम लोग वो करते हैं। लेकिन अभी आप बस इतना समझिए कि Semimicro Analysis में जो Quantitative Analysis है उसमें हम लोग क्या करते हैं, वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस करते हैं और ग्रेवियोमेट्रिक एनालिसिस करते हैं। और दूसरी जगह Qualitative Analysis में क्या करते हैं बच्चा, सेपरेशन करते हैं और आइडेंटिफिकेशन करते हैं। सेपरेशन, अ, सेपरेशन मतलब सेपरेशन के अंदर क्या क्या आता है, एक्सट्रैक्शन, प्रेसिपिटेशन, ये सब आता है। और आइडेंटिफिकेशन के अंदर क्या आता है, colour, odour, melting and boiling point. बेटा सबको समझा ये चीज, मैं आगे बढ़ू ना, पक्का क्लियर है ना? चलो नेक्स्ट देखेंगे।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा chemical method of qualitative analysis. Next method क्या हमारा? Chemical method of qualitative analysis. मतलब जो हमारा Chemical method होता है उसके अंदर हम Qualitative Analysis को कैसे करते हैं। अगर मुझे कोई चीज केमिकली रिएक्ट करनी, कोई चीज, अ, किसी को लेके कुछ बनाना है, कुछ करना है, कोई मुझे सॉल्ट दे दिया गया उसका टेस्टिंग करना है, तो Qualitative Analysis में कैसे करेंगे? Qualitative Analysis मतलब स्मॉल लेना है आपको, कितना लेना है? स्मॉल, थोड़ा सा लेके करना है। तो अगर हम उस सैंपल को थोड़ा सा लेंगे तो उसको केमिकली कैसे रिएक्शन करेंगे, उसके दो स्टेजेस होते हैं। अगर आप उस सैंपल को लेते हो, देखो ध्यान से सुनो, पहले इसका मतलब ही सुनो। Chemical method of qualitative analysis का मतलब क्या, अगर आपको कोई सैंपल दिया गया मेरे थ्रू और आपको उसको केमिकली क्या करना है, रिएक्शन करना है, लेकिन क्वालिटेटिव मेथड के थ्रू। क्वालिटेटिव मेथड मतलब थोड़ा थोड़ा लेना, क्वालिटेटिव, क्वांटिटेटिव नहीं, क्वालिटेटिव। तो इसके दो तरीके के टाइप होते हैं। एक होता है आपको ड्राई मेथड, ठीक है, क्या लिखोगे, ड्राई मेथड, और दूसरा होता है बच्चा आपका वेट मेथड, वेट मेथड, ठीक है। चलो देखते हैं ड्राई मेथड क्या होता है और वेट मेथड क्या होता है। बहुत ही ध्यान से देखिएगा बच्चा आप लोग यहाँ पे। ये हो गया मेरा ड्राई मेथड और ये हो गया बच्चा मेरा वेट मेथड। ओके, चलो देखते हैं ड्राई मेथड में क्या करते हैं। सो बच्चा हम लोग ड्राई मेथड में यहाँ पे सैंपल जो लेते हैं, जो सैंपल लेते हैं ड्राई मेथड में, उसको हम लोग डिसॉल्व नहीं करेंगे, ठीक है। और वेट मेथड में सैंपल को डिसॉल्व करके ना फिर टेस्टिंग की जाती है, ठीक है। सबको समझ में आ रहा है, क्लियर है ना सबको? ओके, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, sample under test is not drying. जो भी आप सैंपल आप लोगे, ठीक है, आप ये टेस्ट ट्यूब लोगे, इस टेस्ट ट्यूब के अंदर जो भी आप थोड़ा सा सैंपल लोगे उसको ड्राई मेथड के थ्रू ही रिएक्शन करोगे, उसको वाटर्स वगैरह में डिसॉल्व आपको नहीं करना है, डायरेक्टली टेस्ट करना है। प्रिलिमिनरी टेस्ट वगैरह जब आपको अभी कराए जाएँगे ना ग्यारहवीं में तो आपको पता चलेगा, ठीक है, बस आप पेशेंस रखिएगा थोड़ा सा। ओके, चलो दूसरा देखेंगे वेट मेथड। तो वेट मेथड में हम लोग क्या करते हैं, पहला जो हमें सैंपल दिया जाता है ना बच्चा, उसको पहले हम लोग डिसॉल्व करके फिर टेस्टिंग करते हैं। तो वेट मेथड में क्या होता है, sample under test tube is first dissolve, sample under test tube is first dissolve, ठीक है। पहले हम लोग इसको डिसॉल्व करेंगे, देन आपको क्या करना पड़ेगा, टेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे विदाउट ड्राई किए हुए, सॉरी विदाउट डिसॉल्व किए हुए टेस्ट करना पड़ेगा ड्राई मेथड में। और वेट मेथड में क्या होगा, जो भी आपको सैंपल दिया जाएगा थोड़ा सा टेस्ट ट्यूब में लीजिए, थोड़ा सा वाटर डालिए, मतलब उसको आपको मॉइस्चराइज या फिर कोई गीला करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप क्या कर सकते हो, टेस्ट परफॉर्म कर सकते हो। सो बच्चा क्लियर है सबको, chemical, uh, reaction in qualitative analysis दोनों टाइप सबको क्लियर है ना, पक्का क्लियर है। चलो देखिए आगे देखेंगे। अगला हमारा है जब आप Semimicro Analysis करोगे तो कौन-कौन से एपरेटस की आपकी जरूरत होगी आपको। ये, ये भी आपका वन मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम में कि जब हम Semimicro Analysis करते तो हमें कौन-कौन से एपरेटस की जरूरत पड़ती है। सो बच्चा आपको बहुत सारे एपरेटस की जरूरत पड़ती है। आप तीन चार चीजें बस यहाँ पे लिख लीजिए। Test tube, beaker, evaporating dish, crucible, watch glass, wire gauze, burner, blow pipe, ठीक है, पैस ऑफ टंग, ठीक है, ये सारी चीजें की हमें जरूरत पड़ती है। टेस्ट ट्यूब जानते होगे, बीकर भी जानते ही होगे आप लोग, इवोपरेटिंग डिश एक राउंड चाइना डिशवॉश बोलते हैं उसको, ची-, चीनी मिट्टी का बना होता है, ठीक है, लाइक बाउल जैसा होता है वो। वॉच ग्लास एक पतली सी चीज होती है, ठीक है। आप ये सारी चीजें अपने प्रैक्टिकल्स लैब में ना धीरे धीरे आप ये सारी चीजें देखेंगे, ठीक है। वायर गॉज क्या होता है, बर्नर्स क्या होता है, बर्नर मतलब आपने लैब वगैरह गए होगे तो देखे होगे बर्नर्स। और ब्लो पाइप, ब्लो पाइप क्या होता है, एक एयर, एयर मतलब एयर के थ्रू हम उसमें करते हैं, ठीक है। आपको ये सारी चीजें प्रैक्टिकल्स में धीरे-धीरे पता चल जाएंगी, ठीक है। तो इतने इक्विपमेंट्स की हमें जरूरत पड़ती है जब हम Semimicro Analysis टेस्टिंग करते हैं, ठीक है बच्चा। चलो नेक्स्ट देखते हैं, हमारा टॉपिक है that is, uh, qualitative analysis for organic and inorganic compound. Qualitative analysis for organic and inorganic compound मतलब हमारा जो Qualitative Analysis है उसमें हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को कैसे ट्रीट करते हैं और इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स को कैसे ट्रीट करते हैं। क्वालिटेटिव, अ, Qualitative Analysis मतलब फटाफट बताओ, जो स्मॉल अमाउंट में लेके टेस्टिंग किया जाता है उसको Qualitative Analysis बोलते हैं। चलो देखते हैं कि हम ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स को Qualitative Analysis में कैसे टेस्टिंग करते हैं। तो फटाफट देखते हैं हमारे दोनों type, that is organic compounds और इनऑर्गेनिक कंपाउंड। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को बच्चों दो टाइप में रखा गया है। पहला है आपका टेस्ट बेस्ड ऑन एलिमेंट्स और दूसरा है test based on what compounds, ठीक है, ये पहले ही आ गया है। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को दो टाइप में, अ, करते हैं हम लोग, टेस्ट बेस्ड ऑन एलिमेंट्स और दूसरा क्या है टेस्ट बेस्ड ऑन कंपाउंड्स। चलो देखते हैं टेस्ट बेस्ड ऑन एलिमेंट्स मतलब आपको पता होगा, जैसे मैं ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन को डिटरमाइन करूं, कार्बन को डिटरमाइन करूं, तो ये सब हमारे एलिमेंट्स है ना। तो अगर मैं इसकी डिटर्मिनेशन करता हूं तो that is test based on elements, ठीक है। तो देख लो यहाँ पे, so we check, we check presence and absence of elements like hydrogen, nitrogen, ठीक है, ऑक्सीजन। अगर ये सब सारी चीजों की टेस्टिंग होगी तो that is test based on elements. दूसरा देखते हैं test based on compound. So we detect the functional group. Functional group आप लोग जानते हो, देखो आपने एल्डिहाइड्स पढ़ा होगा, कीटोन पढ़ा होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड पढ़ा होगा, ये सब हमारे फंक्शनल ग्रुप है। और उस फंक्शनल ग्रुप का मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट्स क्या होता है, अगर ये सारी चीजों की स्टडी करूं सो इसको मैं क्या बोलूंगा, टेस्ट बेस्ड ऑन कंपाउंड्स, ठीक है। ये किसके ऊपर बेस्ड हो गया, कंपाउंड्स के ऊपर बेस्ड हो गया। दूसरा है इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स में क्या करते हैं, तो हम यहाँ पे डिटेक्शन करते हैं केटायंस एंड एनायनिक स्पीसीज। मतलब इनऑर्गेनिक एनालिसिस आपको कराया जाएगा, वहां पे ना बस आपको कटायंस और अनायंस फाइंड आउट किया जाएगा। जैसे मैंने आपको NaCl नमक दे दिया और मैंने बोला बताओ बच्चा इसके अंदर क्या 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 प्रेजेंट है, ठीक है। तो आप लैब में गए, बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, उस प्रोसेस के थ्रू गए और आपने Na को फाइंड आउट किया और Cl को फाइंड आउट किया। तो Na आपका क्या हो गया प्लस, Cl आपका क्या हो गया माइनस। तो अगर आपने इस चीज की स्टडी कर ली, so that is called as what, inorganic compound. क्या बोलते हैं इसी को, इनऑर्गेनिक। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर क्या होता है, हम लोग डिटेक्शन करते हैं किसका, कैटायनिक और एनायनिक स्पीसीज का, ठीक है। ठीक है बच्चा, देखिए मैं जैसे करा रहा हूं ना, अगर आप वैसे अपने एग्जाम में लिखेंगे ना, लिख के देता हूं फुल मार्क्स और टीचर भी खुश हो जाएगा, क्योंकि इतना अच्छा मैंने इसका नोट्स बनाया ना बच्चा, दे, आप देख ही सकते हो, देखिए कितना अच्छा नोट्स है, मजा आ रहा होगा आप लोगों को, ठीक है, देख के ही मजा आ रहा होगा कि यार इतना अच्छा सर ने नोट्स बनाया तो हम क्यों ना मेहनत करके पढ़े और आगे निकले। ओके बच्चा, चलो अब हम लोग आगे देखेंगे अपना अगला टॉपिक्स, ठीक है। अगला टॉपिक देखेंगे कि chemical method of qualitative analysis, ठीक है, chemical method of what, quantitative analysis. अभी हम लोगों ने देखा था chemical method of qualitative analysis, अब क्या देखेंगे, Quantitative Analysis बड़े लेवल पे। तो Quantitative Analysis के दो टाइप होते हैं, दो तरीके से इसकी स्टडी की जाती है, फॉर ऑर्गेनिक्स कंपाउंड्स के लिए, फॉर इनऑर्गेनिक्स कंपाउंड्स के लिए। मतलब जो आपका Chemical method use करते हैं जो क्वालिटी Quantitative Analysis में, तो उसके दो टाइप होते हैं, एक ऑर्गेनिक मेथड के थ्रू करते हैं और दूसरा हम लोग इनऑर्गेनिक मेथड के थ्रू करते हैं। और ये हमारा शायद लास्ट टॉपिक है आपका, बस आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलो अब हम देखेंगे बच्चा कि देखो आपके दो टाइप है, for organics compounds, for inorganic compound. देखते हैं पहले ऑर्गेनिक्स कंपाउंड में क्या है। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड में बच्चा ना हम परसेंटेज डिटरमाइन करते हैं। क्या डिटरमाइन करते हैं, परसेंटेज डिटरमाइन करते हैं। तो determination of percentage constituents of elements, मतलब अब देखो क्वांटिटेटिव मतलब बड़ी चीज ही फाइंड आउट करनी है ना हमको, बड़ी चीज ही फाइंड आउट करनी है, तो हमारा वो एलिमेंट्स कितना परसेंट में पड़-, पड़ा है उस ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में, वो हम फाइंड आउट करेंगे। जैसे हमारे पास कोई सॉल्ट है या फिर कुछ ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड, उसमें कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन है, तो कार्बन का परसेंटेज कितना है उस कंपाउंड्स के अंदर, नाइट्रोजन का परसेंटेज उस कंपाउंड्स के अंदर कितना है, अगर ये सब चीजों की हम लोग स्टडी करें so that is called as what, organics compound, ठीक है। दूसरा है कि हम यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन क्या करते हैं, concentration of the unknown compound in the given sample, मतलब हम, अ, अननोन सैंपल का कॉन्सेंट्रेशन भी क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। मतलब हमें कोई, अ, कोई मान लो शुगर पानी दिया गया, ठीक है, शुगर और वाटर दिया गया, तो वो कितना कॉन्सेंट्रेटेड है ना, हम लोग वो भी फाइंड आउट कर सकते हैं। 0.1 मोल का कॉन्सेंट्रेटेड है। कॉन्सेंट्रेटेड मतलब देखो को, किसी में चीनी अगर ज्यादा मिला दोगे तो वो ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड हो जाएगा, किसी में चीनी कम मिलाओगे तो वो कम कॉन्सेंट्रेटेड हो जाएगा। तो हम वो भी फाइंड आउट कर सकते हैं, आपने 1 मोल का बनाया या 2 मोल का बनाया या 3 मोल का बनाया या 0.1 मोल का बनाया, ठीक है। तो इस मेथड के थ्रू हम क्या क्या कर सकते हैं, एक तो हम अपने एलिमेंट्स का परसेंटेज फाइंड आउट कर सकते हैं, दूसरा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सैंपल भी हम क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। चलो आगे देखते हैं फॉर inorganicchemistry के अंदर Quantitative Analysis में क्या करते हैं, तो हम यहाँ पे decomposition of reactions find out कर सकते हैं।
मतलब ध्यान से देखो, इंडस्ट्री वगैरह में या फिर हमारे लैब में बड़े-बड़े रिएक्शन चलते रहते हैं, जहाँ पे हम लोग ने जितना सैंपल लिया रहेगा आधा तो उड़ जाता है हवे में, ठीक है, ज़्यादा हीटिंग की वजह से, तो कितना चले गया, कितना हमारे बीकर में प्रेजेंट है, वो चीज़ें हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। तो उसके लिए जो टेक्निक लगता है वो यूज होता है ग्रेवियोमेट्रिक एनालिसिस, ठीक है। ये ग्रेवियोमेट्रिक एनालिसिस आपको बीएससी वगैरह में, एमएससी वगैरह में कराया जाएगा, ठीक है। क्रूसिबल वगैरह इसमें थोड़े से, थोड़े से अलग एक्सपेरिमेंट है, ठीक है, जहाँ पे हम लोग ना किसी भी मिक्सचर्स का डिकम्पोजिशन कितना हुआ, मतलब प्रोडक्ट बनने के बाद कितना बचा है, कितना उड़ गया, वो सारी चीजें हम क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर वैसी चीजें हम लोगों ने फाइंड आउट किया तो उसको बोलते हैं बच्चा इनऑर्गेनिक्स कंपाउंड, ठीक है, inorganic analysis, qualitative analysis, quantitative analysis, ठीक है। चलो दूसरा है, हम यहाँ पे प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शंस भी क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं, मतलब टिल कंप्लीशन, मतलब मान लो कोई रिएक्शन चल रहा है, वो कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है, उस analytical, uh, analytical Quantitative Analysis के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं इनऑर्गेनिक टेक्निक के थ्रू कि progress of the reaction between two solution till its completion, मतलब कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है, हम इस चीजों को भी क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। और इसको हम लोग बोलते हैं टाइट्रेशन एंड वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस, ठीक है। तो टाइट्रेशन और वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में बच्चा हम लोग यही करते हैं कि दो रिएक्शंस जब चल रहे हैं, दो सॉल्यूशंस के जब रिएक्शन चल रहे हैं, तो वहां पे वो कंप्लीट हुआ है कि नहीं हुआ है, वो हम क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये सारी जो स्टडी होती है ये इनऑर्गेनिक्स केमिस्ट्री के अंदर होती है, या फिर इनऑर्गेनिक्स कंपाउंड बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, इनऑर्गेनिक्स कंपाउंड, ठीक है बच्चा। सबको समझ में आ रहा है कैसे कैसे करके मैं सारी चीजें ये आपको बता रहा हूं, ठीक है, ताकि आपको बहुत ही अच्छे से ये सारा चीज समझ में आए, ठीक है। क्योंकि अगर आपको समझेगा तभी आप अपने एग्जाम में लिखोगे और अच्छे मार्क्स लाओगे, तब जाके मुझे खुशी होगी, ठीक है बच्चा। सो आपको ये वीडियोस कैसे लग रहे हैं, अच्छा लग रहा है नहीं, आपका एक फीडबैक कमेंट बॉक्स में जरूर डाल दीजिएगा, और अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज अपने फ्रेंड के साथ में भी जरूर शेयर कीजिएगा। And thank you for watching this video and please do subscribe A2Z practicals बेटा। Thank you.